नमस्कार, मैं हूं प्रभात और आप देख रहे हैं Sports Clash. दोस्तों, Vijay Hazare Trophy आठ दिसंबर से शुरू होने वाला है। पहला मैच आंध्र प्रदेश और ओडिशा के बीच सुबह नौ बजे से खेला जाएगा। वहीं आठ दिसंबर को ही इसी समय यानी कि सुबह नौ बजे गोवा और असम की टीमें भी आमने सामने होंगी। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं असम की टीम के बारे में, उनकी क्या शेड्यूल है और पांच लीग मैचेज में से कौन सी ऐसे मैचेज हैं जहां पे असम की टीम जीत दर्ज कर सकती है। इसके बारे में दोस्तों डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। बी सी सी आई ट्रायल और टूर्नामेंट से रिलेटेड सभी खबरों को सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, अगर आप एक बेहतरीन क्रिकेट लीग खेलना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जे टी सी एल ऑफिशियल्स की जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो दे दी है, आप उन्हें संपर्क कर ले। दोस्तों, बहुत ही कमाल का यह टूर्नामेंट होने वाला है, पच्चीस नवंबर को बिहार में ट्रायल होने वाला है दोस्तों, तो आप उन्हें एक बार कॉन्टैक्ट कर लें और निश्चित तौर पर इस लीग में आप हिस्सा ले सकते हैं। अब बात करते हैं असम की टीम के बारे में। दोस्तों, असम सहित सभी टीमों को Vijay Hazare Trophy में पाँच पाँच लीग मैचेस खेलने को मिलेंगे। असम की टीम की शेड्यूल कुछ इस प्रकार है। आठ दिसंबर असम वर्सेज गोवा, नौ दिसंबर असम वर्सेज सर्विसेज, ग्यारह दिसंबर असम वर्सेज पंजाब, बारह दिसंबर असम वर्सेज राजस्थान और असम का आखिरी मुकाबला चौदह दिसंबर को होगा लीग स्टेज का और ये मैच होगा रेलवेज के खिलाफ। दोस्तों, असम का पहला मैच गोवा के खिलाफ आठ दिसंबर को सुबह नौ बजे से खेला जाना है और इस मैच में असम की टीम फेवरेट मानी जा रही है। दूसरे मैच में असम को सर्विसेज के खिलाफ खेलना है और इस मैच में सर्विसेज की टीम पर कहीं ना कहीं असम का पलड़ा जो है वो भारी नजर आ रहा है। अपने तीसरे मैच में पंजाब के खिलाफ भी असम की टीम ज़्यादा मजबूत साबित हो सकती है। असम के लिए राजस्थान के खिलाफ बारह दिसंबर को होने वाला मैच सबसे ज़्यादा कठिन हो सकता है और इस मैच में असम को हार भी झेलनी पड़ सकती है। वहीं लीग स्टेज के अपने आखिरी मैच में असम को चौदह दिसंबर को रेलवेज के खिलाफ जीत दर्ज करने के लिए प्रबल दावेदार मानी जा रही है। तो दोस्तों, ये जो कुछ पांच मुकाबले होने वाले हैं उसमें से चार मैचेज यहाँ पे जीत सकती है असम की टीम, इस बात की ज़्यादा संभावनाएं नजर आ रही हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है असम की टीम इस टूर्नामेंट के लीग स्टेज में कितने मैचेज जीत सकेगी, कमेंट करके जरूर बताना। और गाइस, अगर आप बी सी सी आई ट्रायल और टूर्नामेंट से रिलेटेड सभी खबरें सबसे पहले पाना चाहते हैं और अगर आपको Vijay Hazare Trophy की भी स्क्वाड वगैरह चाहिए दोस्तों सबसे पहले, तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से Telegram पे भी जरूर से ज्वाइन कर लें, वहां पे मैं लगातार सभी अपडेट्स शेयर कर रहा हूं। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेना। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक या फिर Instagram पे देख रहे हो तो हमें फॉलो करें और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पे देख रहे हो तो हमें सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and be safe and I love you all.